Guys, आज की वीडियो का टॉपिक है pregnancy में आपके pet ka kam nikalna, जो कुछ pregnant mahilaon की परेशानी का कारण बन जाता है। Pregnancy में कुछ महिलाओं का पेट बहुत छोटा रह जाता है और कुछ महिलाओं का पेट बड़ा हो जाता है। ये किस कारण से होता है? Pregnancy के छठवें सातवें मंथ तक कुछ महिलाओं का पेट बहुत कम निकलता है, यानी कि वो समझ में ही नहीं आता कि वो pregnant हो चुकी हैं। लेकिन कुछ महिलाओं का पेट ज़्यादा दिखाई देता है pregnancy के paanchvein chhathven month में। तो गाइज, यदि आप pregnancy में आपका पेट भी नहीं निकल रहा है, दूसरों की अपेक्षा आपका पेट कम दिखाई देता है, तो इसके क्या कारण हो सकते हैं, इससे कहीं बेबी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आज की video में ये सारी बातें हम जानने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक भी करिएगा। तो आइए गाइज, अब वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो friends, welcome back to my channel and मैं हूं आपकी दोस्त दीपा। आशा करती हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे और अपनी pregnancy का पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। गाइज, एक इंफॉर्मेशन भी देना चाहूंगी कि मेरा एक और चैनल है जो हाउस वाइफ से रिलेटेड है, हाउस वाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। तो यदि आप उसमें इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो की लिंक या चैनल की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारा दूसरा चैनल भी देख सकते हैं। तो आइए गाइज, अब वीडियो को शुरू कर लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही कोई महिला कंसीव करती है या उन्हें बेबी कंसीव होता है तो हम अपने पेट के निकलने का वेट करने लगते हैं या फिर बेबी के किक का वेट करने लगते हैं। इससे हमें बहुत खुशी मिलती है। हमारे मन में ये बातें चलने लगती हैं कि कब हमारा पेट आगे की ओर निकलेगा, कब हम pregnant दिखाई देंगे, कब हमारा बेबी किक करेगा। दोस्तों, इससे ये पता चलता है, हमारे माइंड में ये बात सेट रहती है कि जितना ज़्यादा हमारा पेट निकलता जाता है उतना हमारा बेबी ग्रो कर रहा है। और गाइस, कहीं ना कहीं ये बात सही भी है कि जब आपका पेट निकलता है तभी आपको समझ में आता है कि आपके बेबी की ग्रोथ अच्छी हो रही है। लेकिन कुछ लेडीज़ का पेट सिक्स मंथ में, सेवन मंथ में भी नहीं समझ में आता है कि वो pregnant है। सिक्स मंथ तक भी उन्हें देखकर अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता, कोई महिला ये अंदाज़ा नहीं लगा सकती है कि वो कितने मंथ की pregnant है। गाइस, पेट ना निकलने की वजह से महिलाएं परेशान हो जाती हैं और ये परेशानी का विषय भी बन जाता है, क्योंकि बेबी के ग्रोथ का महिला को उसके पेट से ही पता चलता है। ये एक मुख्य सिम्टम्स है आपके बेबी की ग्रोथ का, जिसे हम देखकर ही जान सकते हैं कि बेबी की ग्रोथ अच्छी हो रही है। अब हम जान लेते हैं pregnancy में आपके पेट के ना निकलने का क्या रीज़न है। दोस्तों, कुछ महिलाएं होती हैं जो छोटे कद की होती हैं, यदि उनका पेट थोड़ा भी निकलता है तो वो उनकी साइज के कारण समझ में आता है। तो छोटे कद की महिलाओं में यदि पेट थोड़ा भी निकलता है तो वो दिखाई देता है और वो ज़्यादा समझ में आता है। लेकिन अगर आपका कद लंबा है, आप अच्छे लंबे चौड़े कद की हैं, तो आपका पेट यदि थोड़ा उससे ज़्यादा भी निकलेगा तो वो आपके कद के कारण समझ में नहीं आता है।
और वो कम ही दिखाई देता है। दोस्तों, ये तो हो गई नॉर्मल सी बात, लेकिन अब हम बात करेंगे साइंटिफिकली रीजन की। तो गाइज, यदि आपकी pregnancy में आपका पेट फिफ्थ मंथ के ख़त्म हो जाने के बाद भी समझ में नहीं आता है, वो ज़्यादा निकला हुआ नहीं दिखाई देता है, कोई ये देखकर अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि आप pregnant हैं, तो फिर ये चिंता का विषय है। आपको ऐसे में वेट नहीं करना चाहिए, आपको डॉक्टर के पास ज़रूर जाना चाहिए और जल्दी से जल्दी जाना चाहिए। फिर आपका कद चाहे छोटा हो या बड़ा हो, आप किसी भी कद की हो, आपका पेट अगर फिफ्थ मंथ के बाद नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। डॉक्टर आपको चेक करके बता देंगे या फिर आपके पेट के साइज़ को देखकर या अल्ट्रासाउंड से आपको बता सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, आपके बच्चे की ग्रोथ कैसी है, बच्चे को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है या फिर ये नॉर्मल सी कोई बात है। गाइस, जैसा कि मैं पिछली हर video में आपको बताती हूँ कि आपको टाइम टू टाइम डॉक्टर की देखरेख में रहना चाहिए। गाइस, जब भी डॉक्टर की अपॉइंटमेंट हो आपको ज़रूर जाना चाहिए। अगर डॉक्टर अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए कहते हैं तो आपको करवाना चाहिए। कुछ महिलाएं इन्हें अफोर्ड नहीं करवा सकती हैं, अल्ट्रासाउंड की फीस भी ज़्यादा होती है। तो गाइस, ज़रूरी नहीं है कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में या प्राइवेट क्लिनिक में ही जाएं, आप गवर्नमेंट क्लिनिक में, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी जा सकती हैं, जिसमें आपको कम फीस में या फ्री में ही देख लिया जाता है। दोस्तों, आपको अपने बेबी को सुरक्षित रखना है तो उसके लिए डॉक्टर के पास तो आपको जाना ही चाहिए, क्योंकि ये सबसे अच्छा ऑप्शन होता है आपके बेबी को सुरक्षित रखने के लिए और स्वस्थ रखने के लिए। तो गाइज, उम्मीद करती हूँ Baby bump को लेके आपके मन में जो भी क्वेश्चन रहे होंगे उनके आंसर मैंने दे दिए हैं। अगर अभी भी कोई क्वेश्चन आपके मन में है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, मैं उसका आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगी। और हाँ गाइज, यदि वीडियो अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें, इससे हमारा मोटिवेशन और भी बढ़ता है अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाने का और आप तक पहुँचाने का।